प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हो आप? आशा करता हूँ आप बहुत अच्छे होंगे। आइए हम आज का अध्याय प्रारंभ करते हैं। हमारे अध्याय का नाम है संबंधम, अर्थात संबंध कारक। एक शब्द का दूसरे शब्द के साथ संबंध प्रकट करने के लिए षष्ठी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। संबंध का चिन्ह का, के, की, रा, रे तथा री होता है। जैसे श्री राम की पत्नी सीता है। यहाँ श्री राम का सीता से संबंध बताने के लिए श्री राम शब्द के षष्ठी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। जैसे श्री रामस्य भार्या सीता अस्ति। प्यारे विद्यार्थियों, ये पंक्ति हमें कहती है कि संबंधम अर्थात संबंध। हमने पढ़ा था कि संबंध कारक में षष्ठी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है और इसके चिन्ह होते हैं का, के, की तथा रा, रे, री। जैसे श्री राम की पत्नी सीता है, तो यहाँ पर सीता का संबंध श्री राम के साथ दर्शाने के लिए की शब्द का प्रयोग किया गया है। जैसे षष्ठी विभक्ति का प्रयोग यहाँ पर श्री रामस्य पत्नी अर्थात भार्या सीता अस्ति, तो श्री राम का संबंध राम के साथ दिखाने के लिए हम जब राम में षष्ठी विभक्ति का प्रयोग करते हैं तो वह संबंध कारक कहलाता है। अकारांत पुल्लिंग तथा नपुंसकलिंग शब्दों के षष्ठी विभक्ति के तीनों वचनों के रूप लिखने के लिए मूल शब्द के बाद क्रमशः अस्य, अयोः तथा अनाम जोड़ा जाता है। जैसे बालकस्य बालकयोः बालकानां, रामस्य रामयो रामाणाम। अकारांत स्त्रीलिंग शब्दों के षष्ठी विभक्ति के रूप लिखने के लिए तीनों वचनों में क्रमशः आयाः, अयोः तथा आनाम जोड़े जाते हैं। जैसे बालिकायाः बालिकयोः बालिकानां, रमायाः रमयो रमाणाम। प्यारे विद्यार्थियों, आपने देखा संबंध में षष्ठी विभक्ति का प्रयोग होता है और संबंध में जो चिन्ह प्रयोग किए जाते हैं का, के, की, रा, रे, री। और यहाँ पर हमने देखा पुल्लिंग शब्दों में उनके अंत में अस्य, अयोः, आनाम जोड़ा जाता है और स्त्रीलिंग शब्दों के लिए अंत में आयाः, अयोः, आनाम जोड़े जाते हैं। आइए अब हम इनका वाक्य प्रयोग देखते हैं।
एतस्य वृक्षस्य फलानि मधुराणि सन्ति। इस वृक्ष के फल मधुर हैं अर्थात मीठे हैं। एतयोः वृक्षयोः फलानि मधुराणि सन्ति। इन दो वृक्षों के फल मीठे हैं। एतेषां वृक्षाणां फलानि मधुराणि सन्ति। इन सभी वृक्षों के फल मीठे हैं। प्यारे विद्यार्थियों, आपने वाक्य के प्रयोग के माध्यम से देखा कि यहाँ पर वृक्षाणाम अर्थात वृक्ष के फल, तो यहाँ पर वृक्ष का संबंध फल से है और फल से वृक्ष का संबंध दिखाने के लिए हम वृक्ष के अंदर षष्ठी विभक्ति का प्रयोग करते हैं। वृक्षस्य एक वचन, वृक्षयोः द्विवचन और वृक्षाणाम बहुवचन। आइए अब हम अन्य उदाहरण देखते हैं। काकस्य वर्णः कृष्णः भवति। कौवे का रंग काला होता है। पिकस्य वर्णः अपि कृष्णः भवति। पिकस्य अर्थात कोयल का रंग भी काला होता है। परम एतयोः स्वरः भिन्न भवति। परंतु इन दोनों का स्वर अर्थात इनकी आवाज़ भिन्न अर्थात अलग होती है। पिकस्य स्वरः मधुरः परम काकस्य कर्कशः भवति। ये कहना चाहता है पिकस्य स्वरः अर्थात कोयल का जो स्वर है, उसकी जो आवाज़ है वह मधुर होती है, परंतु काकस्य कर्कशः भवति और कौवे की जो आवाज़ है वह कर्कश अर्थात कठोर होती है। खगाः वृक्षाणाम उपरि वसन्ति। पक्षी वृक्षाणाम उपरि पेड़ों के ऊपर रहते हैं। वानराः वृक्षाणाम फलानि खादन्ति। वानर वृक्षों के फल खाते हैं। भ्रमराः पुष्पाणाम उपरि गुंजन्ति अर्थात भ्रमर जो भंवरे हैं वे पुष्पाणाम उपरि पुष्पों के ऊपर फूलों के ऊपर गुंजन्ति गूंजते रहते हैं, घूमते हैं। वृक्षाणाम शोभा दर्शनीया भवति। पेड़ों की शोभा देखने लायक होती है। एतत् रामायणस्य पुस्तकम् अस्ति। यह रामायण की पुस्तक है। रामायणस्य रचयिता महर्षि वाल्मीकिः। रामायण के रचयिता महर्षि वाल्मीकि हैं। अस्य नायकः श्रीराम अस्ति। इसके नायक श्री राम है। रावणः लंकायाः नृपः आसीत्। रावण लंका का राजा था। लक्ष्मणः श्रीरामस्य अनुजः सीता च भार्या आसीत्। लक्ष्मण श्री राम के अनुज अर्थात छोटे भाई और सीता उनकी पत्नी थी। श्रीकृष्णः वासुदेवस्य पुत्रः आसीत्। श्री कृष्ण वासुदेव के पुत्र थे। बलरामः श्रीकृष्णस्य अग्रजः आसीत्। बलराम श्री कृष्ण के बड़े भाई थे। श्रीकृष्णस्य भार्या रुक्मणी आसीत्। श्री कृष्ण की पत्नी रुक्मणी थी। एषः गंगायाः तटः अस्ति। यह गंगा का तट है, अर्थात किनारा है। गंगायाः तटस्य प्रातः कालस्य सायंकालस्य च दृश्यः रमणीय भवति। गंगा का तट अर्थात सुबह के समय और शाम के समय का दृश्य रमणीय होता है। प्यारे विद्यार्थियों, हमने यहाँ पर संबंध का प्रयोग देखा जिसमें षष्ठी विभक्ति का प्रयोग होता है और इसके चिन्ह होते हैं का, के, की, रा, रे, री। और यहाँ पर हमने पुल्लिंग और नपुंसकलिंग शब्दों का जब हमने प्रयोग देखा और स्त्रीलिंग शब्दों का जब प्रयोग देखा तो वहाँ पर इन सभी के अंत में क्रमशः अस्य अनयोः आनाम जोड़ा जाता है और स्त्रीलिंग में क्रमशः आयाः अयोः आनाम जोड़े जाते हैं। तो प्यारे विद्यार्थियों, मैं आशा करता हूँ आपको यह पाठ समझ आया होगा। आप भी अपने स्तर पर इसका अभ्यास जरूर कीजिएगा।